सो गाइज़ हमारा यहाँ पे जो 2.7 का न्यू अपडेट आया है, उसी के साथ आप लोगों को यहाँ पे एक न्यू अचीवमेंट देखने को मिली है, जिसका नाम यहाँ पे super warrior achievement है। इसके अंदर आप लोगों को टोटल पाँच मिशन दिए गए हैं। अगर आप लोग ये टोटल पाँच मिशन को कंप्लीट कर लोगे तो आप लोगों को यहाँ पे थर्टी अचीवमेंट पॉइंट मिल जाएंगे। उसी के साथ आप लोगों को दो Classic Crate मिल जाएंगे। तो इसके अंदर टोटल पाँच मिशन कौन कौन से है, जिसमें आप लोग फर्स्ट देख सकते हो, eliminate three player as a Son Goku. मतलब कि गाइज आप लोगों को as a Son Goku character select करके तीन एनिमी मारने हैं। उसके बाद आप लोग सेकंड मिशन देखोगे तो इसके अंदर लिखा है कि आप लोगों को यहाँ पे वेगेटा का कैरेक्टर सिलेक्ट करके तीन एनिमी मारने हैं। उसके बाद थर्ड में आप लोगों को सोन गोहन का कैरेक्टर सिलेक्ट करके तीन एनिमी मारने हैं। फोर्थ मिशन के अंदर आप लोग देखोगे तो लिखा है फ्रेजर का कैरेक्टर सिलेक्ट करके आप लोगों को यहाँ पे तीन एनिमी मारना है। और एकदम लास्ट में आप लोग देखोगे तो पिकोलो का कैरेक्टर सिलेक्ट करके आप लोगों को यहाँ पे तीन एनिमी मारने हैं। तो इसी तरीके से गाइस जो हम लोगों का न्यू ड्रैगन बॉल मोड आया है ना, उसी के अंदर आप लोगों को टोटल पांचों कैरेक्टर को अलग अलग गेम के अंदर सिलेक्ट करके तीन तीन एनिमी हर एक कैरेक्टर के थ्रू मारने हैं, जिससे आप लोगों का ये मिशन यहाँ पे जितने भी है वो सारे कंप्लीट हो जाएंगे। तो चलिए मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ करके दिखाती हूँ। तो इसके लिए आप लोगों को नेक्स्ट जो आप लोगों का PUBG मोबाइल के अंदर अपडेट आ चुका है उसमें अनरैंक मैप के अंदर ही आप लोगों को यहाँ पे battle royale dragon ball super करके न्यू मोड देखने को मिल जाएगा। तो सोलो डुओ स्क्वाड किसी में भी आप लोग इस मोड को लगा के गेम को स्टार्ट कर सकते हो। जैसे ही गाइज आप लोगों की गेम स्टार्ट होती है ना, तो स्टार्टिंग में ही आप लोगों को यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर सिलेक्ट कैरेक्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो फर्स्ट मिशन के लिए आप लोगों को क्या करना है कि फर्स्ट कैरेक्टर यहाँ पे सोन गोकू का कैरेक्टर है, इसको आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप लोग दूसरा मिशन कंप्लीट करना चाहते हो तो आप लोगों को यहाँ पे वेगेटा का कैरेक्टर है वो सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद थर्ड मिशन आप लोग करना चाहते हो तो इसके लिए आप लोगों को अल्टीमेट गोहन का कैरेक्टर है वो सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद चौथे मिशन के लिए आप लोगों को पिकोलो का कैरेक्टर सिलेक्ट करना है और फिफ्थ मिशन के लिए आप लोगों को यहाँ पे फ्रीजा का कैरेक्टर सिलेक्ट करना है। तो गाइज यहाँ पे ऐसा नहीं है कि एक ही गेम में आप लोगों का मिशन यहाँ पे हो जाएगा। इसके लिए आप लोगों को टोटल पाँच मैच तो खेलनी ही पड़ेगी, क्योंकि एक मैच के अंदर आप लोग सिर्फ एक ही कैरेक्टर को यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो फर्स्ट यहाँ पे जो सोन गोकू का कैरेक्टर है उसको सिलेक्ट करके मैं आप लोगों को फर्स्ट वाला मिशन कंप्लीट करके दिखा देती हूँ। उसके बाद बाकी के चार मिशन आप लोगों को करने हो तो जो मैंने आप लोगों को यहाँ पे कैरेक्टर बताए वो वन बाय वन आप लोगों को सिलेक्ट करके गेम को स्टार्ट करना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे सोन गोकू का कैरेक्टर मैंने सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद गाइज यहाँ पे हर एक कैरेक्टर के दो दो यहाँ पे पावर हो गए। जैसे कि हम लोगों के पास दो मेन गन रहती है ना, उसी तरीके से दो मेन यहाँ पे पावर रहेंगे उसी का आप लोगों को यूज़ करना है। तो देखो सोन गोकू के दो यहाँ पे पावर है, जिसमें फर्स्ट वाला पावर है वो यहाँ पे सिंगल शॉट के अकॉर्डिंग चलेगा और सेकंड वाला पावर आप लोगों को ऑटो पे चलाना पड़ेगा। मतलब कि यहाँ पे टैप टैप करते हैं ना हम लोग गन को फायर, उसी तरीके से जब भी कोई एनिमी आप लोगों के सामने दिखे तो आप लोगों को यहाँ पे फायर बटन पे टैप टैप करना है और सामने वाले बंदे को यहाँ पे मारना है। तो देखो एक बोट यहाँ पे आया था तो एक किल मेरा यहाँ पे हो चुका है। मतलब कि फर्स्ट मिशन में जो सोन गोकू कैरेक्टर सिलेक्ट करके तीन किल करने थे उसमें फर्स्ट मैंने यहाँ पे कर लिया है। उसके बाद आप लोग देख सकते हो मुझे यहाँ पे एक और बोट मिला था तो इसको भी जल्दी से यहाँ पे मैं मार देती हूँ। तो आप लोग देख सकते हो दूसरा भी एनिमी गाइज यहाँ पे मैंने मार दिया है। तो इसी तरीके से मेरे दो किल यहाँ पे हो चुके हैं। उसके बाद मैं आप लोगों को सेकेंड वाला पावर यूज़ करके दिखाती हूँ। तो इसके लिए आप लोगों को नॉर्मली यहाँ पे जो आप लोगों का फायर बटन रहता है उसके ऊपर होल्ड करके रखना पड़ेगा, मतलब क्लिक करके रखना पड़ेगा, जिससे देखो सामने वाले एनिमी के ऊपर एक तरीके से यहाँ पे आग निकलेगी और उसी आग से यहाँ पे जो एनिमी है वो मर जाएगा। तो देखो सोन गोकू कैरेक्टर सिलेक्ट करके तीन किल मैंने यहाँ पे कर लिया है, जिससे मेरा फर्स्ट वाला मिशन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को सेकेंड वाला मिशन करना है तो आप लोगों को यहाँ पे नॉर्मली वेगेटा का कैरेक्टर सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद तीन एनिमी गेम में मारने हैं। उसके बाद अगर आप लोगों को थर्ड वाला मिशन कंप्लीट करना है तो उसके लिए आप लोगों को सोन गोहन का कैरेक्टर सिलेक्ट करके मारना पड़ेगा तीन एनिमी। चौथे मिशन के लिए आप लोगों को यहाँ पे फ्रेजा का कैरेक्टर सिलेक्ट करके एनिमी मारने हैं और पांचवे के लिए आप लोगों को पिकोला का कैरेक्टर सिलेक्ट करके गेम स्टार्ट करना है। फिर उसी कैरेक्टर से आप लोगों को तीन एनिमी मारने हैं। तो इसी तरीके से गाइज आप लोग टोटल यहाँ पे पांचों कैरेक्टर का यूज़ करके तीन तीन एनिमी मार लोगे तो आप लोगों की ये पूरी अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगी और इसके थ्रू आप लोगों को यहाँ पे थर्टी Achievement Point और दो Classic Crate मिल जाएंगे। तो I hope आप लोगों के लिए वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा होगा। गाइज अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए okay bye bye and thank you for watching.